नीलुस की चयंद में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए बहुत आज़ी शानदार आसान सी मिठाई की रेसीपी लेकर आई हैो दोस्तों आपने काजू की कतली तो बहुत बनाई होगी और खाई होगे लेकिन आज हम बना रहे हैं बादाम की कतली चुके बहुत ही आसान तरीके से बनेगी तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं इस मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक कप बादाम जो घर पर नॉर्मली इस्तुमाल किये जाते हैं यह वही बादाम है इसमें डालेंगे हम गरम पानी पानी हम यहाँ पर दो कप डालेंगे और यह काफी खौलता हुआ गरम पानी है इसमें डाल कर हम इसे दो गंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि बादाम अच्छे से भीग जाए और इसके उपर के जो छिलके हैं वो इजीली निकल जाए तो ये देखे हम इसे हलका सा प्रेस करते हैं तो इसके छिलके बहुत ही असानी से हट जाते हैं इसी तरीके से हमें सारे बादामों को साफ कर लेना है और ये देखे ये अच्छे से साफ हो चुके हैं अब हम इसे एकसाइट रख देते हैं अब जितने हमने बादाम लिये हैं उसके आदी हमें शक्कर लेनी है और शक्कर के आदी हमें लेना है पानी मतलब one foot cup लेना है पानी तो ये measurement बहुत आसान है ध्यान में रखने के लिए कि हमने जितनी ingredient लिए है उसके आधे-ाधी सारी चीज़े लेनी है अब हम लेंगे एक mixika jar इसमें डालेंगे बादाम, शक्कर और पानी तीनों चीज़ हम एक साथ डाल देंगे और इसे grind करेंगी लेकिन एक बात का ध्यान रखे, आपको पानी इससे ज़्यादा नहीं डालना है वरना आपकी मीठाई सैट नहीं होगी पानी कम होने के वज़े से इसे grind करने में थोड़ी परिशानी जरूर होगी लेकिन आप छोटी जार में इसे पीसेंगे तो ये आसानी से पीस जाएगा अब हमें लेना है एक कड़ाई, कड़ाई में हमें ये सारा मिश्रन डाल देना है और इसे गैस पर रखकर हमें इसे पकाना है देखे इस मीठाई को बनाने के लिए इसकी जो cooking skill है वही बहुत ही important है तभी आपकी मीठाई अच्छी बनेगी और set भी होगी तो ये देखे हमने इसे 5 मिनट के लिए गैस पर फुल आच पर रखा है और जैसे 5 मिनट होंगे हम गैस की flame को धीमा करेंगे और इसमें add करेंगे 1 third cup milk powder और 2 teaspoon डालेंगे देशी घी जी हाँ milk powder से इसमें taste काफी अच्छा आएगा और घी डालने से इसमें एक बहुत अच्छा shine आएगा साथी taste भी इस भरफी का कई गुना जदा बढ़ जाएगा अब हमें इन सारे चीजों को अच्छे से mix करना है और इसे पकाना है देखिए यहाँ पर हमने पीस्ते वक्त पानी भी डाला है साथी शुगर भी है तो इन दोनों का जो मश्यर है इसे सूखने तक या dry होने तक हमें इसे continuously चलाते हुए cook करना है जब तक हमारा मिश्रन अच्छे तरीके से गाड़ा ना हो जाए या फिर वो आटे की तरह या फिर दो की तरह बिल्कुल न बन जाए तब तक हम इसे पकाएंगे तो देखिए लगभग 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो मिश्रन है हमारा किस तरीके से गाड़ा हो चुका है और वो कड़ाई को छोड़ने लगा है लेकिन फिर भी आपको धीमिया आज पर इसे 5 मिनट के लिए और पकाना है ताकि इसके अंदर का जो मश्र है वो completely dry हो जाए बहुत जरूरी है जब तक यह dry नहीं होता तब तक आपको इसे पकाना है तो यह देखिए अब यह अच्छे तरीके से dry हो चुका है और अब यह हमारा मिश्रन तयार है अब हम इसे एक baking paper के उपर या फिर butter paper के उपर या फिर normal इगर पर जो plastic का paper होता है उसे लेना है उसके उपर हमें यह सारा मिश्रन डाल देना है और अब हम जो चम्मच या spatula के उपर जो सारा मिश्रन लगा हुआ है उसे भी एक चम्मच से या फिर घी लगी हुई चम्मच से हम ये सारा मिश्रान इसके अंदर डाल देंगे और इसके ओपर हलका सा घी लगाकर हमें इसे मसलना है जी हाँ अभी ये काफी गरम है तो इसे हैंडल करने में थोड़ी प्रॉब्लम ज़रूर हो रही है लेकिन आप इसे हलका ठंडा होने के बाद ही इस तरीके से मसलिए ताकि आपको ये ज़्यादा गरम ना लगे मैं तो इसी तरीके से अभी तुरंथी कर रही हूँ तो ये देखिए जैसे जैसे हम इसे मसल रहे हैं इसमें बहुत अच्छा शाइन आ रहा है और ऐसा करने से देखिए मीठाई जब हम सैट करेंगे तो इसके उपर ड्राइनेस बिल्कुल भी नहीं रहेगी और ये बहुत ही स्मूथ और टेस्टी बर्फी बनकर तयार होगी तो ये देखिए हमने इसे अच्छे तरीके से मसल लिया है इसे आप इस तरीके से ज़रूर मसले और इसका हमें एक बड़ा सा पेड़ा बना लेना है और इसके उपर भी हलका सा घी लगा कर एक दूसरा वाला बटर पेपर या फिर बेकशिक पेपर रखकर हमें इसे बेलना है यहां पर आप इसे लगभग आधा इंच या फिर उसे थोड़ा कम मोटाई में इसे आपको बेलना है ताकि आपकी बर्फी की जो शेप है वो बहुत अच्छी तरीके से दिखेगा मतलब वो अच्छी एक बर्फी का शेप ले लेगी तो यह देखे हमने इसे बेल लिया है और इसके उपर हम लगा देंगे चांदी का वर्ग अगर आपको स्कीप करना है तो आप कर सकते हैं और इसे हमें लगभग 2-3 घंटे के लिए इसी तरीके से रख देना है क्योंकि यह सेट हो जाएगी ठंडी हो जाएगी तभी हम इसे काटेंगे तो यह देखिए अच्छे से ठंडी हो चुकी है अगर आपको जल्दी हो तो आप इसे फ्रिज में रखकर भी ठंडा कर सकते हैं अब हम इसे काटेंगे और इसे आप तेज चाकू से काटे ताकि आपकी जो बर् अगर आपकी मीठाई अच्छे तरीके से पग गई है तो वह अच्छे से सैट होगी और इस तरीके से टेस्टी सुन्दर बिल्कुल हल्वा स्टैल दिखेगी अगर आपको इसे बनाने में कोई भी दिक्कत या परिशानी आई तो हमें डिस्ट कमेंड करें हम आपकी सहायता ज छूली तरीके से स्वेटिट और आपकी से तरीके सावेटन आपकी स्वेटन